देश के चोदर राजु में रविवार से शुरू हुआ बारश का दौर आज सोमवार को भी जारी रहेगा मौसम विवार के मुदावे कोड़ साथ, मद्यप्रदेश, चतिसगर, महरास्ट में आज बारश के साथ ओले गरने की भी संभादना है वहीं केरल, तिलंगाना, बिहार, जारखन, पशिम बंगाल, असम, सिक्किम, मिघाले और अलुणाचल प्रदेश में हल्की बरसात हो सकती है बुजरात, गोवा, करनाटक, केरल, तिलंगाना, आंध्रदेश, तमिलनाडू और पुटुचेरी में लू का असर रहेगा इन राजों का मौझूदा तापमान 43 डिग्री तक पहुँच चुका है रविवार को सबसे जादा 44.5 डिग्री तापमान आंध्रदेश के नंदयाल में रिकॉर्ट किया गया था मौसर नवाग ने बताया कि पश्चिम बंगाल, पुर्वक्तर भारत, ओड़िसा, मिहार, शत्रसगर अंध्रदेश महराष्ट में 40 से 50 किलोमीटर प्रती घंटी की रफ्तार से हवाय चलने का अनुमान लगाया गया है इसके अलावा 9 से 12 एप्रिल के बीच केरल, तटीय आंध्रदेश, तेलंगाना और करनाटक में बारिश हो सकती है बता दे कि उतर भारत में सब्ताद और वेस्टर्ण डिस्टर्बिंस टक्राने वाले हैं जिससे उतर भारत का तापमान एक बार फर्क करवट लेगा पहला वेस्टर्ण डिस्टर्बिंस 10 एप्रिल और दूसरा 13 एप्रिल को आक्टिफ होगा मौसम भार की तरफ से जारी जानकारी के अनुसार उतर भारत में हिमाचल प्रदेश में 10 में से 13 एप्रिल तक बारिश होने के संभावना बनी हुई है वहीं पंजाब और चंदेगड में 13 एप्रिल को बारिश होने के असार बन रहे पिलाल कुछ दिन पंजाब और चंदेगड में मौसम खुशक ही रहेगा और गर्मी बढ़ेगी